अस्सलाम वालेकुम अज़ीज़ तलबा, हम जमात हफ्तुम के जुग़राफ़िया के सबक नंबर छः कुदरती ख़ित्ते की मालूमात हासिल कर रहे हैं। सबक के दूसरे मौज़ू में हम ताइगा के ख़ित्ते के मुतालिक मालूमात हासिल करेंगे। सबसे पहले ताइगा खित्ते का महल वकू और इलाके जानते हैं। ताइगा खित्ता तकरीबन पचपन दर्जे से पैंसठ दर्जे शुमाली अर्ज़ुल बलद के दरमियान फैला हुआ है। अलास्का के पास से बहर ओकियानुस तक का इलाका और यूरेशिया का इलाका ताइगा के खित्ते में शामिल है। अब आबो हवा के मुतालिक जानते हैं। ताइगा खित्ते में सूरज की शुआएँ तिरछी पड़ती है, इसलिए गर्मियों में दर्जा हरारत तकरीबन पंद्रह दर्जे से बीस दर्जे सेल्सियस होता है और सर्दियों में यहाँ का दर्जा हरारत सिफ़र दर्जे सेल्सियस से भी कम हो जाता है। यहाँ बारिश का सालाना औसत तीन सौ से पाँच सौ मिलीमीटर है। यहाँ गर्मियों में बारिश और सर्दियों में बर्फ़बारी होती है। अब जानते हैं ताइगा खित्ते की कुदरती नबातात के मुतालिक। ताइगा जैसे बर्फ़बारी वाले इलाके में मखरूती दरख्तों के जंगलात पाए जाते हैं ताकि बर्फ़ इन दरख्तों की शाखों और पत्तों से फिसल जाए। यहाँ के दरख्तों के पत्ते छोटे और सुई नुमा और डालियाँ ज़मीन की सिमत झुकी हुई होती है। इनकी लकड़ियाँ नर्म और हल्की होती है। यहाँ स्प्रूस, फर, पाइन जिसे सनोबर भी कहा जाता है, चोप सुर्ख जिसे रेडवुड कहा जाता है वगैरह दरख्त पाए जाते हैं। कुदरती नबातात के बाद यहाँ की हैवानी ज़िंदगी के मुतालिक जानते हैं। अज़ीज़ तलबा, यहाँ का मशहूर जानवर कैरिबो है। इसके अलावा यहाँ एल्क जानवर भी पाया जाता है। एल्क हिरन की ही एक किस्म है, लेकिन ये हिरन की दूसरी किस्मों की बनिस्बत बड़ी जसामत के होते हैं। इसके साथ साथ अरमिन पाए जाते हैं। अरमिन एक छोटी दुम और गिलहरी के जैसा नज़र आने वाला जानवर है। साथ ही यहाँ बेओर भी पाए जाते हैं, जिसे हम ओत बलाऊ भी कहते हैं। इसी तरह मिंक नामी गोश्त खोर जानवर भी पाया जाता है, जो गहरे रंग का होता है।
इसके अलावा यहाँ रीछ भी पाए जाते हैं। यहाँ के जानवरों के जिस्म पर नर्म और घने बाल होते हैं ताकि सर्दी से इनकी हिफाजत हो सके। अब ताइगा खित्ते की इंसानी ज़िंदगी के बारे में जानते हैं। यहाँ आबादी बहुत कम है। ज़मीन पर ज़्यादातर बर्फ़ बिछी होती है, इसलिए यहाँ ज़राअत बहुत कम होती है। यहाँ के लोगों का पेशा शिकार करना और लकड़ियाँ तोड़ना है।